Hello guys, welcome back to our channel. My name is Sonam Chauhan. तो आज के हमारे क्लास का टॉपिक है role of judiciary in Britain, यानी कि ब्रिटेन में न्यायपालिका की भूमिका। तो आज के लेक्चर में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे या जानने की कोशिश करेंगे कि ब्रिटेन में यानी कि यूके में किस तरीके का न्यायपालिका सिस्टम है, किस तरीके की वहाँ पे जुडिशरी पनिशमेंट का क्या प्रोसेस है, कोर्ट किस तरीके से काम करता है, ये पूरा आज का लेक्चर इसी बेस पर होने वाला है। तो आई होप सो कोई भी कंफ्यूजन आपका हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और जो इन्फॉर्मेशन है आपको डेफिनेटली ये पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर कर देना, लेकिन सबसे पहले लेक्चर को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जो सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। बाकी सोशल मीडिया हैंडल्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर के चेकआउट ज़रूर कर लेना, क्योंकि वहाँ भी हम अपडेट लगातार स्टोरी पे रील्स के जरिए आपको बताते रहते हैं। तो अपडेट या हमसे जुड़ने के लिए हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उनसे जा करके आप हमें ज्वाइन कर सकते हो, हमारे साथ जुड़ सकते हो। बाकी जो भी आपको पूछना है, कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इसकी जो पीडीएफ है मैं आपको स्टार्टिंग से ही आपको देखो पता है, जो नए बच्चे आज से जुड़ रहे हैं उनके लिए बता दूं, टेलीग्राम पर इसकी पीडीएफ यानी कि नोट्स अवेलेबल हो जाते हैं। तो आपको अगर पीपीटी में नोट्स में चाहिए तो वहाँ पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में उन सब के लिंक आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। ठीक है, अब जो है लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जब हम शासन की बात करते हैं, किसी भी सिस्टम की बात करते हैं, तो उसको डिसिप्लिन मेंटेन करने के लिए, उसमें सही तरीके से उसको चलाने के लिए, उन पावर को सही तरीके से उपयोग करने के लिए हमें एक इंडिपेंडेंट judiciary सिस्टम चाहिए ही होता है। चाहे हम अपने भारत देश की बात करें, किसी भी कंट्री की बात करें, बिना इंडिपेंडेंट के या बिना जो फ्रीडम जो मिलती है ना judiciary सिस्टम को, जो फ्रीडम फ्रीडम मिलती है, अगर वो ही नहीं होगा तो सही तरीके से जो डिसिप्लिन है वो मेंटेन नहीं हो पाएगा। तो शासन अपनी शक्तियों का दुरुपयोग ना करे, यानी कि मिसयूज़ ना करे, इसके लिए एक स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका की स्थापना करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है। निष्पक्ष स्वतंत्र का मतलब बिल्कुल क्लैरिफाई तरीके से, बिल्कुल फ्रीडम होकर के अगर वो काम करना चाहे तो उस पर कोई भी इंटरफेयर गवर्नमेंट का नहीं होना चाहिए, उसका एक क्राइटेरिया होना चाहिए। ठीक है, तो स्वतंत्र न्यायपालिका ही व्यक्ति के अधिकारों का संरक्षण कर सकती है, उसको सेफ जो सेफ्टी है, जो गार्ड्स है, उसकी तरह वो काम कर सकती है। ठीक है, तो प्रत्येक देश अपनी शासन व्यवस्था में जो न्यायपालिका है उसको बहुत अच्छे स्थान पर रखता है, बहुत ही उचित मानता है, बहुत इंपॉर्टेंट मानता है। उसमें रोम के नागरिक कानून यानी कि सिविल लॉ की बात करेंगे और ब्रिटेन के साधारण कानून यानी कि कॉमन लॉ। तो विश्व के किसी भी देश की अगर न्याय व्यवस्था की बात करें तो इन दो पद्धतियों से वो बिल्कुल भी अपने आप को नेग्लेक्ट नहीं कर सकता है। कहने का मतलब है कि विश्व के देशों की जो भी judiciary सिस्टम रहा है वो इन पद्धतियों से स्पष्ट प्रभाव उन पर ज़रूर देखने को मिला है। चाहे हमने अपने खुद की ही न्याय प्रणाली क्यों ना बनाई हो, लेकिन इनसे हम भी प्रभावित रहे हैं। ठीक है, यूएसए की बात करें, आयरलैंड की बात करें, भारत आदि देशों की न्यायिक प्रणाली ब्रिटेन के सामान्य कानून की जो उनका कॉमन लॉ है और विधि के शासन है, रूल ऑफ लॉ है, उसी से ज़्यादा प्रभावित है। और आप देख सकते हैं हमारे इंडिया में जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो रूल ऑफ लॉ है वो भी हमने यूके के कॉन्स्टिट्यूशन से ही लिया है। तो ब्रिटेन न्यायिक व्यवस्था और कानूनों के प्रकार का अगर हम यहाँ पे बात करें तो judicial system and the kind of law, तो एक लिखित संविधान लिखित रूप से अधिकारों के प्रपत्र में भी ब्रिटेन के लोगों के अधिकार इतने सुरक्षित हैं कि यहाँ पर बहुत सारे थिंकर्स थोड़ा सा मतलब वो डाउट करते हैं कि भाई इनका तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखित नहीं है, ठीक है, परंपराओं के बेस पर है, तो ये अपने अधिकारों को किस तरीके से सेफ सेफली रखते होंगे, कैसे ये अपना मतलब वहाँ के सिविलियंस को इतना ज़्यादा मतलब जो यकीन है वो कैसे दिलाते होंगे, बिलीव कैसे दिलाते होंगे कि आपके जो राइट्स हैं वो सिक्योर हैं। तो कहीं हद तक इनकी जो judiciary system है उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इसमें रहा है। यानी कि अगर आप यहाँ पे लॉर्ड सदन की भी बात करें तो वो भी एक सर्वोच्च न्यायालय की यानी कि सुप्रीम कोर्ट की तरह यहाँ पर काम करता है, ठीक है। अब इंग्लैंड में प्रचलित कानून में सबसे पुराना कानून सामान्य कानून माना जाता है। संसार की सबसे महत्वपूर्ण जो विधि व्यवस्था है, जो लॉ क्रिएट करने की जो सिस्टम है, वो एक तो रोमन कानून है और दूसरी है ब्रिटेन की सामान्य विधि यानी कि कॉमन लॉ। इसका विकास जो होता है वो नॉर्मन राजाओं की विजय के बाद होता है। इससे पहले जो स्थानीय न्यायालय थे, जो वहाँ पे नॉर्मल जो judiciary थी, उनके स्थान रीति रिवाजों के आधार पर वो न्याय करते थे, ठीक है। जो भी वहाँ के स्थानीय न्यायालय, जो भी वहाँ पे के सेशन कोर्ट हैं, वो नॉर्मली परंपरा और रिचुअल्स और कस्टम के बेस पर न्याय करते थे और अलग अलग स्थानों पर एक ही प्रकार के मुकदमों के लिए भिन्न भिन्न निर्णय दिए जाते थे, यानी कि अलग अलग निर्णय कि भाई एक ही तरह के मुकदमे लेकिन निर्णय अलग अलग दिए जाते थे। तो सारे देश के लिए न्याय की व्यवस्था एक जैसी नहीं थी, परंतु नॉर्मन जो राजा थे, जो नॉर्मन किंग्स थे, उन्होंने न्यायिक प्रशासन में इक्वालिटी लाने के लिए, यूनिटी लाने के टारगेट से अपने जितने भी न्यायाधीश थे उनको सारे देश में भेजना शुरू किया, एक ट्रैवल किया, एक कैंपेन चलाया और ये ध्यान में रखते थे कि जो भी हम जहाँ भी हम जाएंगे प्रत्येक स्थान पर स्पेशल रूप से वो प्रचलित थे, ठीक है। और मतलब ये चीज़ देखेंगे कि जहाँ भी न्यायालयों में जाकर वो बैठते थे और न्याय करते समय उन प्रथाओं और रीति रिवाजों को वो ध्यान में रखते थे कि भाई क्या प्रथाएं यूज़ हो रही हैं, क्या रीति रिवाज यूज़ हो रहे हैं। तो प्रत्येक स्थान पर विशेष रूप से वो जो प्रचलित थे, ठीक है। किसी भी स्थान पर गए वहाँ पर कुछ रीति रिवाज बहुत ही ज़्यादा माने जाते हैं तो उस बेस पर न्याय दिया जाता है, तो इस बात का भी वो बहुत ज़्यादा ध्यान रखते थे। एक प्रकार के मुकदमे में मुकदमों में उन्होंने प्रचलित रीति रिवाजों के आधार पर जिस विधि का विकास किया उसे सामान्य विधि कहा जाता है, ठीक है। तो यही विधि न तो राजा के आदेशों का परिणाम है और न ही संसद द्वारा ये कोई बनाई गई कि भाई संसद ने इसको बनाया है, बल्कि रीति रिवाजों पर आधारित है जिन्हें न्यायालयों ने अपनाया है और लागू किया है। इसके बाद बात करते हैं संविधान यानी कि स्टैचूज। तो ब्रिटेन का अन्य प्रकार या अगर और भी मॉडर्न लॉ की अगर हम बात करें, आधुनिक कानून की बात करें, तो संसद सही सम्राट यानी कि किंग्स इन पार्लियामेंट द्वारा बनाए गए कानून जो होता है वो संविधि कहलाता है। यानी कि राजा के साथ, राजा जो है वो संसद के साथ मिलकर के जो कानून निर्माण करती है, जो रूल रेगुलेशन को क्रिएट करती है, बेसिकली हम उनको स्टैचूज बोलते हैं, ठीक है। तो संसदीय सर्वोच्चता के सिद्धांत की वजह से यानी कि जो संसद है, ब्रिटेन की जो संसद है, जो लॉर्ड सदन है, वो सुप्रीमेसी माना जाता है, वो सुप्रीम कोर्ट की तरह काम करता है। तो ब्रिटेन में संविधियों का श्रेष्ठ स्थान प्राप्त होता है कि भाई अगर संसद ने कोई कानून पारित किया है तो वो सुप्रीम कोर्ट की तरह उसको माना जाएगा और उसके खिलाफ आप अपील नहीं कर सकते, ठीक है। इसके अलावा ब्रिटेन की जो विधि व्यवस्था है उसका तीसरा आधार है न्याय विधि यानी कि इक्विटी।
तो इस प्रकार के नियमों की जो चांसरी नियम है, रूल्स ऑफ चांसरी भी इसको कहा जाता है। और आधुनिक न्याय व्यवस्था का स्रोत मध्य युग के विधि सिद्धांतों में पाया जाता है, यानी कि उस समय जब राजा को न्याय और कानून का स्रोत माना जाता था तो जो लोग न्यायाधीशों के न्याय से संतुष्ट नहीं होते थे तो वो अपने न्याय के लिए राजा के पास जाते थे। तो इसी को इक्विटी बोला जाता है, इसी को क्या बोलता है, न्याय विधि बोला जाता है। तो देखने को तो मतलब ये मिलती है कि अगर वहाँ पर जो नॉर्मल, वहाँ पर जो सिविलियंस हैं, अगर वो न्यायाधीशों के न्याय से संतुष्ट नहीं है, भाई कोई भी मुकदमा है, कोई भी केस है, तो अगर वहाँ पे जो judiciary उनको फैसला दे रही है वो वहाँ पर सेटिस्फेक्शन उनको नहीं मिल रहा है, तो वो राजा के समक्ष जा कर के उनसे न्याय की मतलब बात कर सकते हैं, न्याय की मांग कर सकते हैं, याचना पिटिशन वगैरह दायर कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है जूरी पड़ता है, यानी कि द सिस्टम ऑफ जूरी। तो जूरी व्यवस्था के लिए ब्रिटेन सबसे ज़्यादा फेमस माना जाता है और ये फौजदारी न्यायालयों का ही भाग है, यानी कि सेशन कोर्ट के न्यायाधीश यह सिद्ध करने के लिए अभियुक्त से अपराध किया है, यानी कि जो विक्टिम है क्या उसने अपराध किया है या नहीं किया है, जूरी की सहायता लेते हैं, ठीक है। जूरी में काफ़ी सारे मेंबर्स होते हैं जो judiciary से रिलेटेड होते हैं, तो वो उनकी मतलब एक तरीके से एडवाइजरी कहें या यूँ कहें कि उसमें वो मतलब उनकी हेल्प लेते हैं कि जो ये विक्टिम है, जो ये अपराधी है, क्या इसने अपराध किया है या नहीं है, तो इसकी सहायता के लिए वो जूरी को यूज़ करते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें न्यायालयों का संगठन है कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द कोर्ट, तो सारे देश के लिए न्यायालयों की एक रूप व्यवस्था नहीं है। इंग्लैंड या वेल्स की बात करें तो एक व्यवस्था है, स्कॉटलैंड और उत्तरी आयरलैंड यानी कि नॉर्थ आयरलैंड की बात करें तो उनकी अलग अलग व्यवस्था है। तो हम केवल इंग्लैंड की व्यवस्था का यहाँ पर वर्णन कर रहे हैं, कर रहे हैं, यानी कि डिस्क्राइब जो कर रहे हैं, एक्सप्लेनेशन जो डिस्कशन चल रहा है यहाँ पर इंग्लैंड की न्याय व्यवस्था का चल रहा है, क्योंकि वही इनमें सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है। विशेष न्यायालयों की वर्तमान व्यवस्था देखें तो नाइनटीन सेंचुरीज के मध्य से यहाँ पर इसको स्टैब्लिश किया गया है। इसके बाद इंग्लैंड में दो प्रकार के न्यायालय। अगर हम इंग्लैंड की बात करते हैं, इंग्लैंड में टू टाइप्स के यहाँ पे जो जुडिशियल सिस्टम वो देखने को मिलता है, एक दीवानी एक फौजदारी। नॉर्मली हमने ये जो वर्ड है पहले भी सुने हुए, ठीक। हाउस ऑफ लॉज देश का सबसे बड़ा न्यायालय, अगर हम इंग्लैंड की बात करते हैं तो हाउस ऑफ लॉज देश का सबसे बड़ा न्यायालय है यहाँ पर कहा जाता है। इसके बाद बात करते हैं फौजदारी न्यायालय के, द क्रिमिनल कोर्ट्स। तो फौजदारी मुकदमों की सुनवाई क्राउन तथा अभियुक्त के बीच होती है, यानी कि जो विक्टिम होता है, जिसमें जो भी वहाँ पर अभियुक्त होता है उस पर कानून के उल्लंघन का दोष लगाया जाता है कि भाई ये विक्टिम है, ये अपराधी है, इसने कानून का उल्लंघन किया है। तो अभियोग जो होता है वो क्राउन, क्राउन अर्थात राज्य की ओर से लगाया जाता है, केसेस बनता है वो क्राउन यानी कि स्टेट की तरफ से लगाया जाता है। तो अभियुक्त अपने बचाव में या तो वो खुद या किसी वकील की सहायता से अपना वहाँ पर अपने आप को बचा सकता है, ठीक है, क्योंकि उसको खुद को भी ये अधिकार है कि वो अपने लिए लड़े, लड़े, अपना जो भी प्रूफ है वहाँ पर राजा के सामने या राज्य जो भी वहाँ पर गवर्नमेंट है उसके सामने वो चीज़ें रखे, ठीक। इसके बाद आता है justice of peace, the magistrate के न्यायालय, यानी कि court of justice and peace and stipendiary magistrate. तो फौजदारी मामलों में सबसे नीचे ग्रामीण क्षेत्रों में जो न्यायालय होते हैं उन्हें जस्टिस ऑफ पीस कहा जाता है, और ये शहरी क्षेत्रों में मजिस्ट्रेट के न्यायालय होते हैं, ठीक है। और जब किसी व्यक्ति के विरुद्ध कोई भी अपराध लगाया जाता है तो वो इसी न्यायालय में उनकी सुनवाई होती है, इसी न्यायालय में वहाँ पर सामने लाया जाता है, ठीक है। तो उनको जस्टिस ऑफ पीस बोला जाता है। यहाँ पर हम जितने भी judiciary system पढ़ रहे हैं कि भाई ब्रिटेन में किस तरीके से जो न्यायालय होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। फिर उसके बाद कोर्ट ऑफ क्वार्टर सेशंस, तो एक न्यायाधीश या जो पेटी सेशंस होते हैं वो न्यायालय के निर्णयों के विरुद्ध अपील क्वार्टर सेशन न्यायालयों के पास आती है। कहने का मतलब है कि अगर इससे पहले वाले न्यायालय में कुछ सेटिस्फेक्शन वाला जो डिसीजन है वो नहीं लिया जाता है या वहाँ पर विक्टिम को लगता है कि भाई कुछ रह गया है, तो वो अपील कर सकता है कोर्ट ऑफ क्वार्टर सेशन में, ठीक है। तो गंभीर प्रकृति यानी कि बहुत ही हीनियस क्राइम जो अपराध होते हैं, जो क्राइम होते हैं, उन वे जो मुकदमे होते हैं वो इस न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में भी शुरू हो सकते हैं। यानी कि डायरेक्ट अगर कोई हीनियस क्राइम है ना वो तो direct court of quarter sessions में भी रखा जाता है। वैसे एक प्रोसेस होता है, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि पहले सेशंस में रखा जाएगा, जो कोर्ट छोटे कोर्ट होते हैं, फिर हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, इस तरीके से जाता है। तो बीच में बहुत सारे छोटे छोटे कोर्ट पड़ते हैं। अ, लेकिन अगर वह अपराध नहीं है जिसमें मृत्युदंड या जीवन भर की कैद की सजा हो सकती है, तो क्वार्टर सेशन न्यायालय जो जूरी होती है उसकी वो सहायता ले सकता है, ठीक है। मतलब अगर लगता है कि भाई ये मृत्युदंड से जुड़ा हुआ ऐसा कोई आ, मामला है या कोई कैद से जुड़ी हुई मामला है, तो वो जूरी का अपना हेल्प ले सकता है। जूरी यहाँ पे एक एडवाइजरी की तरह काम करती है जिसमें बहुत सारे जज वहाँ पर उनमें मेंबर्स होते हैं। इसके बाद है एसाइजेस न्यायालय यानी कि कोर्ट ऑफ एसाइजेस। यह एक भ्रमशील न्यायालय है। यूँ कहते हैं कि जो सर्किट कोर्ट्स माना जाता है जिसमें न्यायाधीश वर्ष में तीन या चार बार नगरों में जाकर के न्याय करते हैं, है ना। एक ऐसी है कि भाई जाकर के वो न्याय कर रहे हैं, वहाँ पर उनके पास वो विक्टिम नहीं आ रहा है, वहाँ पर उनके पास कोई केस नहीं आ रहा, बल्कि वो अलग अलग जगह जाकर के छोटे बड़े नगरों में जाकर के वहाँ पे न्याय करते हैं। यह एक प्रकार का हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस का ही एक पार्ट माना जाता है और हाई कोर्ट के जो किंग्स बेंच डिवीज़न के ही एक मुकदमे को यहाँ पर आ, मतलब एक तरीके से जो उनके न्यायाधीश होते हैं, किंग्स बेंच डिवीज़न के एक या दो न्यायाधीश इसका निर्माण करते हैं, ठीक है। तो भ्रमण करते हुए यानी कि ट्रैवल करते हुए, घूमते फिरते हुए जो भी नगर होते हैं पूरी जूरी के साथ में अपने, ठीक है, वो बैठ करके हत्या व देशद्रोही जैसे मुकदमों को वो फैसला करते हैं। तो इस तरीके का भी सिस्टम है कि उनके पास कोई मुकदमा नहीं है ना, बल्कि वो वहाँ पर नगरों में जा रहे हैं और पूरी अपना सिस्टम इस्टेब्लिश कर रहे हैं और एक या दो न्यायाधीश जा करके वहाँ पर मुकदमे सुन रहे हैं। इसके बाद है कोर्ट ऑफ क्रिमिनल अपील। तो इन अदालतों से कानून के जो भी प्रश्न होते हैं, चाहे वो असाधारण मामलों में के तथ्यों पर प्रश्न हो या नॉर्मल मामलों के, तो appeal court of criminal appeal के पास ले जाई जाती है। जैसे कि इसका नाम ही अपील है, तो इसमें अपीलीय जो जो केसेस होते हैं वो लाए जाते हैं। तो इस न्यायालय में किंग्स बेंच डिवीजन के तीन न्यायाधीश होते हैं, ठीक है, और जो लॉर्ड चीफ जस्टिस होते हैं वो उनकी अध्यक्षता करते हैं। तो इसीलिए court of criminal appeal high court और जस्टिस की एक प्रकार की शाखा होती है।
और इसके निर्णय अंतिम ही माने जाते हैं। फिर इसके निर्णय के विरुद्ध अगर अपील की जाए तो वो लॉर्ड सदन के पास ले जाई जाती है, ठीक है। वैसे तो मतलब ये माना जाता है कि कोर्ट ऑफ क्रिमिनल अपील एक ऐसा कोर्ट है जिसमें जिसके खिलाफ कहीं मतलब उसके जो निर्णय होते हैं वो लास्ट माने जाते हैं, लेकिन अगर फिर भी कोई ऐसी कंडीशन आती है तो फिर लास्ट एंड आप जो लॉर्ड सदन है जो सच में सुप्रीम कोर्ट की तरह काम करता है वहाँ पर फिर अपील सुनवाई जाती है। इसके बाद आता है दीवानी न्यायालय यानी कि सिविल कोर्ट। तो दीवानी न्यायालय में कानून के उल्लंघन से जुड़े हुए मामले नहीं आते हैं। दीवानी मामलों का संबंध उन झगड़ों से होता है, उन फाइट से होता है जो दो या दो से अधिक व्यक्तियों के या संस्थाओं के मध्य होता है। तो दीवानी न्यायालय झगड़े का निपटारा कर सकते हैं, परंतु कोई भी दंड वो नहीं दे सकते। सिर्फ कोई झगड़ा आ गया, ठीक है, उसके बीच में बस निपटारा करना होता है, मुआवजे की मांग कर दी, फाइन भरवा दिया, तो ये चीज़, लेकिन वो दंड नहीं दे सकते किसी को, ठीक। ये तो हम अपने कंट्री में भी सुनते हैं, इस तरह की चीज़ें होती है, ठीक। इसके बाद आता है काउंटी न्यायालय, द काउंटी कोर्ट्स। तो ये बहुत ही आ, मतलब फेमस दीवानी न्यायालय है और दीवानी इसी इस दीवानी न्यायालय मामलों में इन इन्हीं का सबसे अधिक प्रयोग किया जाता है। काउंटी का मतलब सबसे ज़्यादा इसमें प्रयोग किया जाता है। इनका एक नाम भ्रमा भ्रमात्मक इसलिए क्योंकि लोग इसमें भ्रम में पड़ जाते हैं। काउंटी न्यायालय भी कोई न्यायालय होता है तो थोड़ा सा इल्यूजन क्रिएट हो जाता है, क्योंकि इनके जो जूरिडिक्शन है उसका पूरा का पूरा जो मतलब एरिया है जहाँ तक वो काम करते हैं उसका प्रशासनिक काउंटी एक स्थानिक क्षेत्र से कोई संबंध नहीं होता है, ठीक है। मतलब वहाँ पर उसका कोई आपको कुछ जगह नहीं मिलेगी कि अच्छा ये न्यायालय है, ये है, वो है, सारी चीज़ें जो एक लोकेशन होती है। तो इंग्लैंड तथा वेल्स में इस प्रकार के 500 न्यायालय हैं कि दिखते हैं नहीं, लेकिन हाँ 500 न्यायालय हैं जिनमें 75 भागों में उनको डिवाइड किया गया और प्रत्येक भाग का एक काउंटी न्यायाधीश होता है। जो भी काउंटी होता है वो एक न्यायाधीश होता है जो उस भाग के काउंटी न्यायालय का भ्रमण करके मामले निपटाने के लिए जिम्मेदार होता है, ठीक है। मतलब एक काउंटी होती है और उसमें बना दिए जाते हैं 500 से भी अधिक न्यायालय, और लगता नहीं है कि वो कहाँ होंगे, लेकिन वो भ्रमण करते हुए जो केसेस हैं, मुकदमे हैं, वो सुनते हैं, ठीक। हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात करें तो हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस, तो काउंटी कोर्ट से appeal high court of justice के किसी भी एक डिवीजन के पास लाई जा सकती है। अब जो काउंटी कोर्ट में चीज़ें सुनवाई होती है किसी भी मुकदमे पर और फिर वहाँ से वो सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है किसी भी ऐसे व्यक्ति को जिसका मामला वहाँ पे चल रहा है, जिसका मुकदमा वहाँ पे चल रहा है, तो उसके बाद वो हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस में अपील करता है। तो ये सारे अपीलीय क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं, है ना। सिविल कोर्ट हो गया, कोर्ट ऑफ क्रिमिनल अपील हो गया या काउंटी कोर्ट हो गया, तो उससे पहले वाले कोर्ट में जो मुकदमे चल रहे होते हैं वो उसके अगले वाले में अपील कर सकते हैं, ठीक। इसके बाद आता है अपीलीय न्यायालय। जैसा कि नाम है तो डेफिनेटली इसका काम ही क्या होगा, अपील सुनना। तो हाई कोर्ट के ऊपर एक अपीली न्यायालय होता है, अपीलीय कोर्ट होता है। इसकी अध्यक्षता मास्टर ऑफ द रोल्स करता है और इसमें सत्रह छोटे छोटे न्यायाधीश होते हैं, जज होते हैं, जिनकी नियुक्ति लॉर्ड चांसलर करता है। और आपको मैं बता दूं, लॉर्ड सदन का जो न्यायाधीश, जो चीफ जस्टिस होता है, वो लॉर्ड चांसलर होता है। लॉर्ड सदन क्या होता है वो आप अब तक तो खैर आपको पता ही चल गया होगा कि जो लॉर्ड सदन है, जो हाउस जो हाउस ऑफ लॉर्ड है, वो एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट की तरह काम करता है। फिर नेक्स्ट है लॉर्ड सदन, द हाउस ऑफ लॉर्ड। तो ब्रिटेन का सबसे ऊंचा न्यायालय है और अगर व्यवहार में देखें, प्रैक्टिकली में देखें तो ये सदन यानी कि संसद का ऊपरी सदन के सारे सदस्य नहीं होते हैं, बल्कि इसमें केवल 21 विधि कानूनी लॉर्ड ही इस न्यायालय में भाग लेते हैं। और जिन विधि लॉर्ड उनको बोला जाता है जिनको कानून की, रूल रेगुलेशन की बहुत ही डीपेस्ट समझ होती है, नॉलेज होती है, इन्फॉर्मेशन होती है, नॉलेज होती है, ठीक है, इनको पता होता है उनके बारे में। तो ऐसे 21 जो मेंबर्स होते हैं उनको इसमें शामिल किया जाता है, क्योंकि देखो लॉर्ड सदन में 500 प्लस मेंबर्स अब सारे तो नहीं लिए जाएंगे ना, उसमें से 21 ऐसे मेंबर्स को उसमें इंक्लूड किया जाता है जिनको सच में लॉ की नॉलेज होती है, ठीक है। तो लॉर्ड चांसलर इनकी अध्यक्षता करता है और इनका जो भी प्रोसेस होता है, उसका जो भी रूप होता है, जो भी प्रोसेस होता है, वो न्यायिक न होकर एक विधायी ही होता है और सदन की पत्रिका में उसे दर्ज भी किया जाता है। यानी कि इसमें जो जो भी डिसीजन लिए जाते हैं, रूल रेगुलेशन को क्रिएट करने वाले लिए जाते हैं और उनको प्रॉपर रूप से डॉक्यूमेंट किया जाता है, ठीक है, लिखा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है प्रीवी परिषद की न्यायिक समिति यानी कि the judicial committee of the Privy Council. Privy Council में क्या होता है कि इंग्लैंड के जितने भी रिलीजन से रिलेटेड जो भी निर्णय होते हैं, यानी कि धार्मिक न्यायालयों के निर्णयों के विरुद्ध भी यहाँ पर इसमें अपीलें लाई जाती हैं। तो न्यायिक समिति जो होती है वो न्यायालय तो नहीं है प्रॉपर रूप से, यानी कि वो judiciary में तो नहीं आते हैं, लेकिन इसके इसलिए यह अपने निर्णयों को, अपने डिसीजन को न्यायिक निर्णय के रूप में घोषित नहीं कर सकती। यह केवल क्राउन से प्रार्थना कर सकती है और उसके विचार अमुक न्यायालय के, यानी कि जिस जो भी कोर्ट है उसके निर्णय को बदल दिया जाए या स्वीकार कर लिया। कहने का मतलब है, सिंपल सिंपल भाषा में आपको बताऊं, जो प्रिवी काउंसिल होती है इसका मतलब ये होता है कि वो किसी भी मुकदमे को लेकर के सिर्फ अपील कर सकती है, याचना कर सकती है, एडवाइस दे सकती है, प्रार्थना कर सकती है, लेकिन एक judiciary की तरह काम नहीं कर सकती, वो फैसले सुनाए। इसके बाद यहाँ पर है कोरोनर का न्यायालय, द कॉर्नर ऑफ कोर्ट। तो ये जो न्यायालय होते हैं वैसे मामलों से संबंध रखता है जहाँ अचानक शंकायुक्त मृत्यु हो जाए, यानी कि भाई नेचुरल डेथ ना हो, है ना, किसी प्लान करके किसी को मार दिया गया है ना, पूरी तरीके से इन्वेस्टिगेट करने का काम ही होता है कि भाई कैसे मृत्यु हुई, क्या कारण बना, तो जांच पड़ताल करता है। अगर हम यहाँ पे नॉर्मल भाषा में देखें कि कहीं पर जानबूझकर लगाई गई जो आग होता है, आग जैसे मामले होते हैं ना, उनकी वो जांच पड़ताल करता है कि भाई ये जो आग लगी है, जो भी ऐसा इंसिडेंट हुआ है वो जानबूझकर हुआ है, कैसे हुआ है, तो इनको वेरीफाई करता है, है ना, इन्वेस्टिगेट करता है। तो द कोरोनर कोर्ट का मतलब इन्वेस्टिगेट करना होता है, ठीक है।
बाकी कहानी तो आप किताबों में पढ़ सकते हो, बहुत कुछ इसके बारे में लिखा गया है, लेकिन आपको समझने की ज़रूरत है द कॉर्नर कोर्ट का मतलब ही क्या होता है, इन्वेस्टिगेट करना चीज़ों को। अब चाहे वो किसी की सुसाइड की बात हो, चाहे किसी के मर्डर की बात हो, चाहे कहीं आग लगने की बात हो। इसके बाद आता है मृत्युदंड यानी कि कैपिटल पनिशमेंट। मेक श्योर आज का वीडियो लेक्चर आपको काफ़ी हद तक क्लियर आउट हो चुका होगा, क्योंकि आज हमने यहाँ पे डिस्कस किया ब्रिटेन की judiciary system के बारे में, अलग-अलग जो कोर्ट हैं उसमें वो क्या-क्या काम करते हैं उनके बारे में। कोर्ट बहुत सारी हैं, ठीक है, कुछ सेशनल कोर्ट हैं, कुछ नॉर्मल, मतलब हर एक तरीके से कोर्ट के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया। सबसे सुपरमेसी कोर्ट के बारे में बताया जो लॉर्ड सदन होती है, है ना। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन है इस पेपर से रिलेटेड। और जल्दी ही दूसरे जो सेकंड पेपर है वो हम स्टार्ट करने वाले हैं। सो वीडियो पसंद आती है, लेक्चर भाई इन्फॉर्मेटिव लगता है तो उसको लाइक कर देना, शेयर कर देना और नीचे कमेंट करके बताना आप किस यूनिवर्सिटी कॉलेज से हमारे लेक्चर को अटेंड कर रहे हैं, आपको कितनी ज़्यादा इससे हेल्प मिल रही है। कोई भी कन्फ्यूजन है, कोई भी क्वेश्चन है, नीचे कमेंट सेक्शन में आराम से आप बता सकते हैं, ठीक है। बाकी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।